दोस्तों, भारतीय Share Market सर्वोच्च स्तर पर है, खरीदारी आ रही है उन सेक्टर्स में जो कि अंडर वैल्यूड हैं, जैसे कि आईटी सेक्टर। लेकिन दोस्तों, जबकि सब कुछ अच्छा अच्छा है, तो बेहतर निवेशक की एक खासियत होती है कि वो रिस्क एनालिसिस प्रॉपरली करता है। तो दोस्तों, यदि आप पिछले साल जाओ तो पिछले साल में घटनाक्रम हुआ था कि विदेशी निवेशकों को लगा कि भारत की तुलना में चीन सस्ता है, तो उन्होंने भारत से पैसा निकाला और चीन में वो गए। परिणाम स्वरूप पिछले साल के पहले छह महीनों में भारतीय Share Market को परफॉर्मेंस देने में दिक्कत आई थी। अब दोस्तों, समय का चक्र फिर घूमा है, आप स्वयं देख लीजिए। एक तरफ हमारे निफ्टी ने करीबन 20% का रिटर्न दिया है, उसके सामने हैंग सेंग इंडेक्स, ये है हांगकांग का इंडेक्स, उसने दिया है माइनस माइनस पंद्रह परसेंट का घाटा। एक तरफ हांगकांग का Share Market अंडर परफॉर्म कर रहा है, रिसेशन में है, आप सामने देख सकते हैं। साथ में शंघाई का जो कंपोजिट इंडेक्स है वो देख लो आप, एक साल में वो भी साढ़े चार परसेंट नीचे है। मतलब चीन की तुलना में भारत के वैल्यूएशन ऊपर चढ़ चुके हैं। इसलिए ये जो वैल्यूएशन गैप है भारत और चीन का, वो विदेशी निवेशकों को एक बार फिर आकर्षित कर सकता है। उसका एक कारण ये भी है कि चीनी सरकार बहुत ज्यादा स्टिमुलस दे रही है, लगातार बुझती हुई आग में घी पेट्रोल डाल रहे हैं, तो उनकी जो इंडस्ट्री है वो परमानेंटली लॉन्ग टर्म के हिसाब से रिकवर करे ना करे, लेकिन बीच-बीच में स्टिमुलस के कारण उछाल तो आ सकते हैं। इसलिए भारत से पैसा चीन जा सकता है। तो इस खतरे के प्रति आप जागरूक रहें और खास तौर पर ध्यान देना है आपने उन कंपनियों के ऊपर भारत में जो कि अनाप शनाप चढ़ चुकी हैं। शॉर्ट टर्म का अगर आपका नजरिया है तीन महीने तक का, तो प्रॉफिट बुक कीजिए। अगर आपका मीडियम टू लॉन्ग टर्म नजरिया है और गिरावट में आप खरीदने के लिए मादा और मनी दोनों रखते हैं, तो आप होल्ड कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। गिरावटें आएंगी इस पूरे डेवलपमेंट के कारण तो वो खरीदारी का मौका होंगी, क्योंकि अंततः जैसे ही वैल्यूएशन एडजस्ट हो जाएंगे, थोड़ा समय गुजर जाएगा, तो हमारा मार्केट फिर रिकवरी देगा।